नमस्कार, welcome you all once again. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। जैसा कि आप सभी को पता है, B.sc पार्ट थर्ड के लिए हमने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यूनिट फर्स्ट शुरू की है, जिसका नाम है hard and soft acids and bases, जिसमें हम काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। दो लेक्चर्स हमने कंप्लीट किए हैं जिसमें हमने देखा था कि जो धातु आयन और लिगेंड हैं उनको किस तरह से हार्ड और सॉफ्ट में क्लासीफाई किया गया है। उसके बाद हमने पियर्सन की HSAB थ्योरी देखी थी, जिसमें उन्होंने बताया था कि हार्ड हार्ड के साथ रिएक्ट करता है तो स्थायी संकुल बनते हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ रिएक्ट करता है तो स्थायी संकुल बनते हैं। लेकिन अगर रिएक्शन इंटर कन्वर्जन में हो, यानी कि हार्ड सॉफ्ट के साथ, सॉफ्ट हार्ड के साथ रिएक्ट करे, तो ऐसे बनने वाले संकुल स्थायी नहीं होते। तो ये था हमारा HSAB प्रिंसिपल जिसको हमने पढ़ा था। आज हम जो टॉपिक लेने वाले हैं, आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है सिम्बायोसिस, सहजीविता। जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो है सहजीविता, Symbiosis. Symbiosis वैसे तो सहजीविता का मतलब होता है कि कोई अपना जीवन यापन कर रहा है और कोई, जैसे नेचर में हमें काफ़ी देखने को मिलता है, जैसे जो सरसों का पौधा होता है उसकी जड़ों में एक राइजोबियम बैक्टीरिया रहता है जो खुद भी जीवित रहता है, साथ में सरसों के पौधे को जीवित रहने की मदद करता है, उसको नाइट्रोजन उपलब्ध कराता है। तो जब दो जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं, एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाते हुए, तो इस तरह के जो कॉम्बिनेशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, Symbiosis बोलते हैं, सहजीविता कहते हैं। हालांकि अब हम यहाँ बायो नहीं पढ़ रहे हैं, हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। तो केमिस्ट्री में सहजीविता क्या है, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम तो हार्ड और soft एसिड और बेस के बारे में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर जो सहजीविता होगी वो भी hard and soft acid base से क्या होगी, रिलेटेड होगी, है ना। तो होता क्या है सहजीविता में कि जैसे हमने तीन चीज़ों, तीन क्लासिफ, तीन, अ, कैटेगरी में क्लासीफाई किया था जितने भी मेटल आयंस हैं, एक तो हार्ड कठोर, दूसरा मृदु, तीसरा कौन सा था, रेखा, अ, सीमा रेखा, बॉर्डर लाइन, ठीक है। तो जो बॉर्डर लाइन होते हैं, जो बॉर्डर लाइन एसिड होते हैं, उनके अंदर टेंडेंसी होती है कि ना तो वो हार्ड हैं ना तो वो सॉफ्ट हैं, यानी कि वो मध्यवर्ती होते हैं। यानी कि अगर उनकी रिएक्शन हार्ड लिगेंड के साथ कराओ तो उसके साथ भी रिएक्ट कर लेंगे, हार्ड हो जाएंगे और खुद किस में चेंज हो जाएंगे, हार्ड में चेंज हो जाएंगे। अगर उनकी लिगेंड, अगर उनकी सॉफ्ट लिगेंड के साथ रिएक्शन कराओ तो वो सॉफ्ट हो जाएंगे, उनका खुद का व्यवहार कैसा हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, उसके साथ भी रिएक्ट कर लेंगे। यानी कि ये हार्ड और सॉफ्ट दोनों के साथ रिएक्ट कर लेते हैं और खुद उसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाते हैं। यानी कि खुद तो सीमावर्ती हैं लेकिन हार्ड के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो खुद भी क्या हो गए, हार्ड हो गए। अगर सॉफ्ट के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो खुद भी क्या हो गए, सॉफ्ट हो गए। यानी कि ये जिस रिएक्ट से रिएक्ट करते हैं उसकी प्रॉपर्टी को अपने अंदर अपना लेते हैं, ठीक है। तो यही गुण जो होता है इनका, ये क्या कहलाता है, सहजीविता कहलाता है, है ना। तो जब हम ऐसे सेंटर की रिएक्शन कराते हैं, जब इसने क्या, जैसे मान लो कोई हमारा सेंटर है जो मृदु था, उसने हार्ड लिगेंड के साथ रिएक्शन की, मृदु था लेकिन अब वो किसमें चेंज हो गया, हार्ड में चेंज हो गया, हार्ड सेंटर हो गया। अब हमारे पास दो लिगेंड मौजूद हैं, एक सॉफ्ट मौजूद है और एक हार्ड मौजूद है। तो अगर उस हार्ड सेंटर की रिएक्शन हम कराएँ तो वो हमेशा किससे जुड़ना चाहेगा, वो हमेशा हार्ड सेंटर से जुड़ना चाहेगा, क्योंकि वो ओवरऑल क्या हो चुका है, हार्ड हो चुका है, कठोर हो चुका है। क्योंकि वो कठोर से जुड़ा हुआ था तो उसकी प्रॉपर्टी भी कठोर में चेंज हो गई। तो क्या होगा कि कठोर क्षारक कैसे केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेंगे, जो कठोर क्षारक होंगे वो ऐसे केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेंगे जो पहले से ही कठोर क्षारकों से जुड़ा हुआ हो, यानी कि जो पहले से ही कठोर हो उससे जुड़ने की प्रवृत्ति रखेंगे। ऐसे ही जो मृदु क्षारक हैं वो उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेंगे जो पहले से ही किससे जुड़ा हो, मृदु केंद्रों से जुड़ा हो। और इसी गुण को हम क्या कहते हैं, सहजीविता कहते हैं। जब हम एग्जाम्पल्स करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। तो हम नोट करते हैं कि सहजीविता है क्या, तो डिफाइन करते हैं। हम यहाँ लिख सकते हैं कि <clears throat> मृदु क्षारक उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखते हैं, उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखते हैं जो पहले से, जो पहले से मृदु क्षारकों से जुड़ा हो, मृदु क्षारकों से जुड़ा हुआ होता है। इसी प्रकार, दिख तो रहा है ना, हम्म, जुड़ा हुआ होता है। इसी प्रकार, इसी प्रकार कठोर क्षारक, कठोर क्षारक उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखते हैं, उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखते हैं जो पहले से, जो पहले से कठोर क्षारकों से जुड़ा हुआ हो, जुड़ा हुआ हो। ठीक है, यानी कि मृदु क्षारक है अगर हमारे पास तो वो उसी केंद्र से, उसी सेंटर से जुड़ने की कोशिश करेगा जो पहले से मृदु लिगेंडों से जुड़ा होगा, यानी कि कोई मेटल होगा जो मृदु लिगेंडों से घिरा हुआ होगा, है ना। इसी प्रकार कठोर क्षारक उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेंगे जो पहले से ही कठोर क्षारकों से जुड़ा हुआ हो। और इसी प्रवृत्ति को हम क्या कहते हैं, इसी प्रवृत्ति को हम सहजीविता कहते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं क्षारकों की इसी प्रवृत्ति को सहजीविता कहते हैं। क्या कहते हैं इस प्रवृत्ति को? सहजीविता कहते हैं। इसी चीज़ को, इसी टेंडेंसी को सहजीविता कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल से समझें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं बोरॉन का। किसका? बोरॉन। हमारा जो बोरॉन है तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि बोरॉन एक कैसा होता है? सीमावर्ती अम्ल है। बोरॉन एक क्या है? सीमावर्ती अम्ल है। ठीक है, ये ना कठोर होता है ना मृदु, किसमें आता है? सीमावर्ती में आता है। तो बोरॉन एक सीमावर्ती अम्ल है। यदि यदि बोरॉन के साथ कठोर क्षारक जोड़ दिए जाएं, कठोर क्षारक जोड़ दिए जाएं तो यह कठोर की तरह व्यवहार करने लगता है। तो यह, तो यह कठोर क्षारक की तरह व्यवहार, सॉरी, तो यह कठोर केंद्र की तरह, केंद्र की तरह व्यवहार करने लगता है। मीन्स जैसे बोरॉन है हमारे पास, इसकी रिएक्शन में थ्री एफ माइनस से कराऊं, थ्री फ्लोराइड से कराऊं, तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा बी एफ थ्री। और बी एफ थ्री ओवरऑल कैसा हो जाएगा? ओवरऑल हो जाएगा कठोर, क्योंकि ये कैसा था? ये तो था सीमावर्ती। कैसा था? ये है सीमावर्ती। और फ्लोरीन कैसा होता है? कठोर होता है। फ्लोरीन तो कैसा होता है? कठोर क्षार है। ये सीमावर्ती अम्ल है, ये है कठोर क्षार। तो सीमावर्ती तो दोनों के साथ रिएक्ट कर सकते हैं, कठोर के साथ भी और मृदु के साथ भी। तो अभी ये कठोर के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, तो ओवरऑल अब यहाँ पर बोर, बोरॉन कैसा रिएक्ट, कैसा बिहेव करेगा? अब यहाँ पर जो बोरॉन है वो कठोर की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह? कठोर की तरह, क्योंकि कठोर लिगेंड इससे आकर जुड़ गए, तो लिगेंडों ने इसकी प्रॉपर्टी को चेंज कर दिया और इसको खुद किस में परिवर्तित कर दिया? कठोर में परिवर्तित कर दिया। ठीक है, अब ये बी एफ थ्री जो है खुद कठोर है, तो ये ऐसे क्षारकों से जुड़ने की कोशिश करेगा जो खुद क्या हो? कठोर हो। यानी कि अगर मैं बी एफ थ्री की रिएक्शन कराऊं, बी एफ थ्री की रिएक्शन कराऊं किसके साथ? एफ माइनस के साथ। ठीक है, अब मुझे पता है ये ओवरऑल खुद कैसा है? कठोर है। कैसा है? कठोर। एफ माइनस भी कैसा होता है? कठोर होता है, कठोर क्षार है। तो ये मिलकर क्या बनाएगा? बी एफ फोर माइनस बनाएगा। क्या बनाएगा? बी एफ फोर माइनस। और बी एफ फोर माइनस जो बनेगा वो कैसा होगा? स्थायी होगा। स्थायी होगा क्योंकि किसकी रिएक्शन से मिला है? कठोर, कठोर की रिएक्शन से बना है। और HSAB के अनुसार जो कठोर कठोर की रिएक्शन से बनते हैं वो क्या होते हैं? स्थायी होते हैं। तो ये भी क्या होगा? स्थायी होगा। लेकिन अगर मैं बी एफ थ्री की रिएक्शन यहाँ लिख देती हूँ, लेकिन अगर मैं बी एफ थ्री की रिएक्शन एच माइनस से कराऊं, हाइड्राइड से कराऊं, ठीक है, हाइड्राइड से कराऊं, तो क्या होगा भाई? तो क्या होगा? तो हम जानते हैं ये तो कठोर है, ये तो कठोर है क्योंकि बोरॉन किससे जुड़ा हुआ है? फ्लोरीन से, फ्लोरीन कठोर होते हैं, ठीक है, ये तो कठोर है। लेकिन H माइनस कैसा होता है? H माइनस तो मृदु होता है, H माइनस तो क्या होता है? मृदु होता है। याद रखना, हमने कठोर में रखा जरूर है, लेकिन वो H प्लस को रखा है। किसको रखा है? H प्लस को रखा है। एक बार जरा इसकी प्रॉपर्टीज को देख लेते हैं ताकि आपको आगे कभी कंफ्यूजन ना हो लाइफ में। एक होता है हमारे पास H प्लस और एक होता है हमारे पास H माइनस, ठीक है। हाइड्रोजन एक पूरी पीरियोडिक टेबल में एक ऐसा एलिमेंट है जिसके पास केवल कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक इलेक्ट्रॉन होता है, है ना। तो अगर H प्लस है, एक तो उसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, साइज सबसे छोटा होता है, और वो एक इलेक्ट्रॉन भी निकल गया तो उसका साइज और क्या हो जाता है? और छोटा हो जाता है। और जितना ज़्यादा साइज छोटा होगा, धनायन है यानी कि इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी रखेगा और साइज छोटा है, तो वो कैसा हो जाता है? कठोर हो जाता है। लेकिन H माइनस, H माइनस तो भाई कमाल ही है, कमाल मतलब कमाल ही है। अगर हम हेलोजन की कंपैरिजन करें, हेलोजन्स लें, F minus, C L minus, B R minus और एक है हमारे पास आई माइनस। अगर हम जाएं हेलोजन्स में वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं, यानी फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ जाते हैं, तो साइज़ क्या होता जाता है? बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। यानी एफ माइनस से बड़ा कौन होगा? क्लोरीन, क्लोरीन से बड़ा साइज होगा ब्रोमीन, ब्रोमीन से बड़ा साइज किसका होगा? आयोडीन का होगा। तो सबसे छोटा साइज किसका है यहाँ पर? एफ माइनस का। तो यहाँ पर एफ माइनस सबसे छोटा है और माइनस चार्ज है, यानी कि इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखेगा, तो ये कैसा कहलाएगा? ये तो कहलाएगा कठोर। क्या कहलाएगा? कठोर। आई माइनस की बात करें तो सबसे बड़ा साइज होगा आई माइनस का और माइनस चार्ज लगा हुआ है, यानी इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखेगा। जिनके साइज बड़े होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति रखते हैं वो क्या होते हैं? मृदु क्षार। क्या होते हैं? मृदु। तो ये तो कठोर क्षार होगा एफ माइनस, और ये कैसा क्षार होगा? मृदु क्षार होगा। अब बात करें H माइनस की, ठीक है, H माइनस की, पहले इसके पास केवल एक इलेक्ट्रॉन था, हाइड्रोजन जब था, ये H की फॉर्म में जब था हाइड्रोजन एटॉमिक फॉर्म में, तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन थे? तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था। लेकिन जैसे ये H माइनस बना, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन और आ जाता है, और एक इलेक्ट्रॉन आते ही या तो कमाल हो जाता है। कमाल मतलब जब इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो इसका साइज बहुत छोटा हो जाता है, है ना। H प्लस बनाओ तो साइज बहुत छोटा हो जाता है, लेकिन H माइनस बनाओ, इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन डाल दो बाहर से, तो ये तो खुशी से फूले ही नहीं समाता, यानी इसका साइज बहुत बड़ा हो जाता है। इतना बड़ा हो जाता है कि ये फ्लोरीन को भी पीछे छोड़ देता है, क्लोरीन को भी पीछे छोड़ देता है, ब्रोमीन को भी पीछे छोड़ देता है, और यहाँ पर आकर शिफ्ट हो जाता है, यहाँ पर आकर शिफ्ट हो जाता है।
यानी कि ये ऐसे ही जैसे इसमें एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आता है H माइनस बनता है, इसका साइज इतना ज़्यादा बड़ा हो जाता है कि ये ब्रोमीन तक को पीछे छोड़ देता है आकार में, यानी ब्रोमीन भी छोटा रह जाता है H माइनस के सामने, इसका आकार H ब्रोमीन से भी बड़ा हो जाता है। और अगर इसका साइज बहुत बड़ा होगा तो नेगेटिव चार्ज है तो ये किसकी तरह रिएक्ट कर देगा, मृदु की तरह। तो इसका मतलब H माइनस और आई माइनस ये सभी दोनों क्या होते हैं, मृदु क्षार होते हैं। F माइनस कैसा होता है, कठोर क्षार, और F माइनस के जस्ट बगल में कौन होता है, क्लोरीन, तो ये भी किसकी तरह बिहेव करता है, कठोर क्षार की तरह। बचा हुआ कौन है, ब्रोमीन, ये किसकी तरह रिएक्ट करता है, सीमावर्ती क्षार की तरह। किसकी तरह रिएक्ट करेगा, सीमावर्ती क्षार की तरह। तो H माइनस के बारे में यही बताना था कि ये किसके अंदर अंतर्गत आता है, मृदु क्षारों के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत, मृदु क्षारों के अंतर्गत, क्योंकि H माइनस बनते ही एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आते ही इसका साइज बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत इतना बड़ा हो जाता है कि ब्रोमीन को भी पीछे छोड़ देता है, लगभग आयोडीन के बराबर का साइज हो जाता है इसका। आयोडीन बहुत बड़ा होता है, उसी के बराबर का साइज हो जाता है। तो ये डिफरेंस है, ये बताना था आपको। आप हमेशा याद रखिएगा कि H प्लस का साइज बहुत छोटा होता है, लेकिन H माइनस का साइज बहुत बड़ा होता है। तो H प्लस तो आता है कठोर में और H कठोर में और पॉजिटिव चार्ज है तो अम्ल में चला जाता है, जबकि H माइनस माइनस चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन देगा, और देगा तो क्षार की कैटेगरी में आएगा, और वो भी कैसा, मृदु क्षार, क्योंकि इसका साइज बहुत बिग होता है। ठीक है, तो ये आपको समझाना था। अब वापस आ जाते हैं सहजीविता पर। बी एफ थ्री है, ये ओवरऑल कैसे रिएक्ट कर रहा है, कठोर की तरह, क्योंकि बोरोन से फ्लोरीन जुड़े हुए हैं जो कि कठोर होते हैं। और H माइनस कैसा होता है, मृदु क्षार है, ये क्या होता है, मृदु क्षार। और कठोर और मृदु की रिएक्शन से जो कुछ भी बनेगा, क्या बनेगा, B F three H minus बनेगा। क्या बनेगा, B F three H minus. तो जो कुछ भी बनेगा वो कैसा हो जाएगा, अस्थायी हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, अस्थायी हो जाएगा, क्योंकि ये तो कठोर है और कठोर तो कठोर से जुड़ने की कोशिश करता है according to HSAB. तो इसी प्रॉपर्टीज को हम क्या कहते हैं कि कठोर क्षार जो होता है उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखता है जो पहले से किससे जुड़ा हो, कठोर लिगेंडों से जुड़ा हो, यानी कि खुद पहले से क्या हो, कठोर हो। तो इसी प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं हम Symbiosis. क्या कहते हैं हम, Symbiosis. यही है सहजीविता। नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे चलते हैं। नोट कीजिए। और एग्जाम्पल्स देखते हैं और अच्छे से समझते हैं।
ठीक है, और एग्जाम्पल से लेते हैं। बोरोन की बात करें, हमने अभी तो बोला बोरोन कैसा होता है, सीमावर्ती होता है। तो अगर मैं इसकी रिएक्शन कठोर से ना करा कर किससे करा दूं, मृदु से करा दूं, तो ये खुद कैसा हो जाएगा, मृदु केंद्र की तरह व्यवहार करेगा, है ना। तो मैं अगर बोरोन की रिएक्शन किससे करा दूं, मैं बोरोन की रिएक्शन किससे करा दूं, थ्री एच माइनस से करा दूं, थ्री एच माइनस हाइड्राइड से करा दूं, तो ये तो कैसा होता है, ये तो सीमावर्ती है। कैसा है, सीमावर्ती है। लेकिन एच माइनस कैसा है, ये मृदु क्षार है। कैसा है, मृदु क्षार है, और ये सीमावर्ती अम्ल है, और सीमावर्ती तो कठोर और मृदु दोनों के साथ रिएक्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी ये मृदु के साथ रिएक्ट कर रहा है तो क्या बनाएगा, बी एच थ्री बनाएगा। क्या बनाएगा, बी एच थ्री, क्योंकि हाइड्राइड जो है वो कैसा होता है, मृदु होता है। तो जैसे ये बोरोन से जुड़ेगा, बोरोन की प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर देगा, और बोरोन को किस में चेंज कर देगा, पहले वो सीमावर्ती था लेकिन अब वो किसकी तरह व्यवहार करेगा, अब ये किसकी तरह व्यवहार करेगा, मृदु केंद्र की तरह व्यवहार करेगा। कैसे करेगा, मृदु केंद्र की तरह। ठीक है, तो अगर मैं इसकी रिएक्शन क्या बनाए, बी एच थ्री बनाए, ठीक है, अगर मैं इसकी रिएक्शन एच माइनस के साथ कराऊं तो क्या होगा, बी एच थ्री कैसा है, मृदु है, कैसा है, मृदु केंद्र है, और एच माइनस कैसा होता है हमारे पास, मृदु क्षार होता है। तो ये क्या करेंगे, सहजीवन करेंगे, सहजीविता करेंगे, Symbiosis करेंगे, क्योंकि मृदु क्षार उसी केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा जो पहले से मृदु लिगेंडों से जुड़ा हो। तो यहाँ पर बोरोन पहले से मृदु लिगेंडों से जुड़ा हुआ है, तो ये इससे जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा और ये क्या बना लेगा, बी एच फोर माइनस बना लेगा। और जैसे ही बी एच फोर माइनस बनेगा ये क्या हो जाएगा, स्थायी हो जाएगा, क्योंकि soft soft की रिएक्शन से बना हुआ है ये, है ना। और जो soft soft की रिएक्शन से बनते हैं वो बहुत ज़्यादा स्थायी होते हैं। तो इसको आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे कि बोरॉन एक सीमावर्ती अम्ल है, ठीक है, जब इसकी रिएक्शन H minus जो कि एक मृदु क्षार होता है से कराते हैं तो बोरॉन मृदु केंद्र में परिवर्तित हो जाता है। किसमें केंद्र परिवर्तित हो जाता है, मृदु केंद्र में परिवर्तित हो जाता है। अतः यह मृदु क्षार के साथ जुड़कर स्थायी संकुल बनाने का निर्मा, स्थायी संकुल बनाने की प्रवृत्ति रखता है। इसी प्रवृत्ति को हम क्या कहते हैं, Symbiosis कहते हैं। तो ये जो रिएक्शन हो रहा है इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं Symbiosis कहते हैं। ठीक है, यानी कि कठोर क्षार उस केंद्र से जुड़ने की कोशिश करेगा जो पहले से कठोर है, मृदु क्षार उस केंद्र से जुड़ने की कोशिश करेगा जो पहले से क्या है, मृदु है। ठीक है, और एग्जाम्पल्स लेके चलते हैं, और एग्जाम्पल्स लेके चलते हैं। एक है हमारे पास B H three F minus, एक है हमारे पास B F three, B F three H minus. ठीक है, इन दोनों की जब हम रिएक्शन कराएंगे, इन दोनों की जब हम रिएक्शन कराएंगे, हमको मालूम है ये कैसा होता है, मृदु होता है। ठीक है, ये कैसा होता है, कठोर होता है। तो ये ओवरऑल ये अभी कैसा है, ये अस्थायी है। कैसा है, अस्थायी है, क्योंकि कठोर और मृदु की रिएक्शन से बना हुआ है, है ना। हम जानते हैं ये बी एफ थ्री कैसा होता है, बी एफ थ्री होता है कठोर, एच माइनस कैसा होता है, एच माइनस होता है मृदु। तो ये भी क्या है, ये भी अस्थायी है, क्योंकि किसकी रिएक्शन से बना हुआ है, ये बना हुआ है किसकी रिएक्शन से, ये कठोर और मृदु की रिएक्शन से बना हुआ है। तो अब ये क्या करेंगे, जब हम इन दोनों को आपस में रिएक्ट कराएँगे तो यहाँ पर क्या होगा, सिम्बायोसिस होगा, सहजीवन होगा, सहजीविता होगी। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो कठोर है वो प्रवृत्ति रखेगा किसके साथ जुड़ने की, कठोर के साथ, कठोर केंद्र के साथ जुड़ने की। और जो मृदु है वो प्रवृत्ति रखेगा किसके साथ जुड़ने की, मृदु के साथ जुड़ने की। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या हो जाएगा यहाँ पर, देखिए क्या होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट हमको कुछ ऐसा मिलेगा, B H four minus plus B F four minus, यानी कि ये जो मृदु था जाकर किससे जुड़ गया, मृदु से जुड़ गया। मृदु जो किससे जुड़ गया जाकर, मृदु से। तो मृदु ने किसके साथ रिएक्ट कर लिया, मृदु के साथ कर लिया। सिम्बायोसिस हो रहा है यहाँ पर कि मृदु क्षार उसके साथ रिएक्ट करेगा जो पहले से मृदु लिगेंडों से जुड़ा होगा, और जो कठोर था, जो कठोर था उसने जाकर रिएक्ट कर किससे कर लिया, कठोर से, और क्या बना लिया, ये भी स्थायी हो गया और ये भी स्थायी हो गया। क्यों? क्योंकि ये मृदु, या मैं ऐसे लिख दूं सॉफ्ट सॉफ्ट की रिएक्शन से बना है, और ये किसकी रिएक्शन से बना है, हार्ड हार्ड की रिएक्शन से बना है। तो इसी गुण को हम क्या कहते हैं, सहजीविता कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह की रिएक्शंस पॉसिबल होती हैं, और कौन सी डायरेक्शन में होंगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, आगे की दिशा में होंगी, क्योंकि आगे की दिशा में जो प्रोडक्ट बन रहा है वो स्थायी है, स्थायी उत्पाद हमको प्राप्त हो रहा है। जल्दी से नोट कीजिए एग्जाम्पल्स। ठीक है, और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Symbiosis अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए आपको, आप अपने आप कर सकते हैं फिर तो सिम्बायोसिस को। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक है हमारे पास बी एफ थ्री, ठीक है, इसकी रिएक्शन करा रहे हैं हम एन एच थ्री के साथ। नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ठीक है, और नाइट्रोजन में डोनर एटम कौन है, एन एच थ्री में डोनर एटम कौन है, दाता परमाणु कौन है, नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन एक कैसा होता है, नाइट्रोजन एक कठोर क्षार होता है। नाइट्रोजन कैसा होता है, कठोर क्षार। याद रखिएगा, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नाइट्रोजन ये अपने वर्ग के पहले तत्व होते हैं और सबसे छोटे साइज के होते हैं, इनकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे हाई होती है, इसीलिए इन ये हमेशा क्या होते हैं, कठोर। यानी जिन लिगेंडों में भी नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फ्लोरीन उपस्थित होगा वो कैसे होते हैं, हमेशा कठोर होते हैं। तो यहाँ पर मैं कह सकती हूँ ये क्या है, यहाँ पर किसकी तरह रिएक्ट कर रहा है, कठोर क्षार की तरह। बी एफ थ्री में बोरोन से तीन फ्लोरीन जुड़े हुए हैं, तो ये किसकी तरह रिएक्ट कर रहा है, कठोर केंद्र की तरह। कठोर क्षार किससे जुड़ना चाहेगा, कठोर केंद्र से जुड़ना चाहेगा, इसी को तो सहजीवन कहते हैं। तो ये क्या करेगा, बी एफ थ्री को अपने इलेक्ट्रॉन दान में दे देगा। एन एच थ्री क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन दान में दे देगा। इस तरह से एडक्ट बनाएगा। क्या बन गया, इसको बोलते हैं एडक्ट। किसका निर्माण हुआ, एडक्ट। एडक्ट को हिंदी में बोलते हैं योगात्मक उत्पाद, योगात्मक उत्पाद ये बन जाता है, एडक्ट बन जाता है। क्यों बन रहा है ये? स्थायी है। एडक्ट क्यों बन रहा है? क्योंकि कठोर, कठोर के साथ रिएक्ट करके एडक्ट की फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर संकरण देखें, एक खास बात और है यहाँ पर बी एफ थ्री की बात करें, अगर यहाँ संकरण देखें तो कौन सा होता है? S P two. N H three की बात करें, यहाँ पर संकरण कौन सा होता है? एस पी थ्री होता है। ठीक है, एक एस पी टू वाला है, एक एस पी थ्री वाला है। लेकिन जब एडक्ट बन जाता है, लेकिन जब एडक्ट योगात्मक उत्पाद बन जाता है तो यहाँ पर दोनों का ही संकरण क्या होता है? इसका भी एस पी थ्री हो जाता है और इसका भी एस पी थ्री। तो एडक्ट के अंदर दोनों का संकरण क्या होता है? समान होता है। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए ये एग्जाम्पल्स। ये सभी सहजीविता के एग्जाम्पल्स हैं जो भी हम आपको करा रहे हैं। ठीक है, कुछ और रिएक्शंस करा लेते हैं, जैसे कि है हमारे पास ये सी एच थ्री एफ, ठीक है, और एक है हमारे पास सी एच एफ थ्री। तो हमें देखना है क्या ये रिएक्ट करेंगे आपस में, क्या ये रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएंगे। ठीक है, तो हम अगर हम जानते हैं कार्बन कैसा होता है, कार्बन होता है मृदु। कैसा होता है? कार्बन Hard में नहीं आता, भले ही कार्बन अपने ग्रुप में सबसे पहला सबसे छोटा है, लेकिन Hard में नहीं आता क्योंकि इसकी विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा नहीं होती, बहुत ज़्यादा नहीं होती कार्बन की विद्युत ऋणात्मकता। इसलिए जिस भी लिगेंड के अंदर कार्बन जुड़ा होगा वो हमेशा क्या रहेगा? मृदु लिगेंड रहेगा। और यहाँ पर ये किसका काम कर रहा है? सी एच थ्री, कार्बन से तीन एच माइनस जुड़े हुए हैं और एच माइनस क्या होते हैं? एच माइनस जो होते हैं वो मृदु होते हैं। तो ये ओवरऑल इस केंद्र को क्या बना देंगे? मृदु। जबकि इससे जुड़ा हुआ फ्लोरीन कैसा होता है? कठोर होता है। तो ये मृदु और कठोर से बना हुआ है, यानी अस्थाई है। ये भी कैसा है? ये मृदु है और ये कैसा है? कठोर। ये भी कठोर और मृदु की रिएक्शन से बना हुआ है, तो ये भी क्या है? अस्थाई है। तो ये क्या करेंगे? ये आपस में रिएक्ट करेंगे और किसका निर्माण करेंगे? एक बनेगा सी एच फोर और एक बनेगा सी एफ फोर। ये कैसा हो जाएगा? ये मृदु और ये कैसा हो जाएगा? कठोर, क्योंकि ये कठोर कठोर की रिएक्शन से बना है और ये मृदु मृदु की रिएक्शन से बना है। तो ये भी क्या होगा? स्थायी होगा। ये भी क्या होगा? स्थायी होगा। और ये रिएक्शन पॉसिबल होगी क्योंकि यहाँ Symbiosis हो रही है। कठोर क्षारक उससे जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा, उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा जो पहले से कठोर लिगेंडों से जुड़ा हुआ है, और मृदु क्षारक उस केंद्र से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा जो पहले से मृदु क्षारकों से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो कीजिए जल्दी से नोट। ये थी Symbiosis, सहजीविता।
तो इस तरह से सहजीविता के आधार पर आप एडक्ट का बनना और कुछ रिएक्शन क्यों हो रहे हैं इनको एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि रिएक्शन हमेशा उसी डायरेक्शन में होगा जहां पर स्थायी प्रोडक्ट का निर्माण होगा। तो इस तरह से आप कुछ रिएक्शंस को हम एक्सप्लेन कर सकते हैं सहजीविता के आधार पर। I hope सहजीविता आपको समझ में आ गई होगी। और एग्जाम्पल्स करने हैं तो एग्जाम्पल्स के लिए तो आपके पास ढेरों एग्जाम्पल्स हैं, बुक में खोल के देखिए आपको और हज़ारों एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे सहजीविता के अंदर। बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा तो एग्जाम्पल्स चाहे कोई सा भी आ जाए आप तुरंत कर देंगे, ठीक है। बस आपको पहचानना है कि अगर कोई धातु आयन कठोर लिगेंडों से जुड़ा हुआ है तो उसको खुद की तरह खुद कैसा हो जाएगा, कठोर की तरह व्यवहार करेगा और वो उसी क्षार से जुड़ना चाहेगा जो खुद कैसा हो, कठोर हो। अदरवाइज जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो कैसा हो जाएगा, वीक हो जाएगा, ठीक है। कुछ और एग्जांपल्स हैं वो मैं आपको आगे कराऊंगी जब मैं यूज़ कराऊंगी HSAB के, ठीक है। तो ये था सहजीविता, नोट कीजिए। इसके बाद हम देखेंगे, मिटा देती हूँ। इसके बाद जो हम देखने वाले हैं वो है HSAB के अनुप्रयोग। हमने HSAB पढ़ी ना पिछले लेक्चर में कि हार्ड हार्ड के साथ और soft soft के साथ रिएक्ट करने की टेंडेंसी रखता है, ठीक है। तो इस HSAB के क्या यूज़ हैं, कहाँ कहाँ पर हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, किस किस चीज़ को हम एक्सप्लेन कर सकते हैं HSAB के सहायता से, वो हमको देखना है। यानी HSAB की एप्लीकेशंस हमको देखनी है। तो यहाँ पर हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है HSAB के अनुप्रयोग, एप्लीकेशंस ऑफ HSAB। कहाँ कहाँ पर हम HSAB का यूज़ करके एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहला जो अनुप्रयोग होगा इसका वो है संकुल यौगिकों का स्थायित्व। संकुल यौगिकों का स्थायित्व यानी कि इस HSAB के यूज से हम कौन से संकुल बनेंगे और वो स्थायी होंगे या नहीं ये बता सकते हैं, है ना। संकुल बनेंगे, कौन से बनेंगे और क्यों बनेंगे, यानी कि वो बनने के बाद स्थायी होंगे भी या नहीं होंगे, चलेंगे भी या नहीं चलेंगे, ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक रुकेंगे या नहीं, तो ये हम किसके आधार पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, HSAB के आधार पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्योंकि HSAB के अनुसार क्या है, HSAB के अनुसार कठोर कठोर तथा मृदु मृदु की अभिक्रिया से बने संकुल, मृदु मृदु की अभिक्रिया से बने संकुल क्या होते हैं, स्थायी होते हैं। ठीक है, ये HSAB था, कठोर कठोर के साथ रिएक्ट करके स्थायी संकुल बनाएगा और मृदु मृदु, तो कठोर कठोर के रिएक्शन से और मृदु मृदु की रिएक्शन से जो भी संकुल बनेंगे वो क्या होंगे, स्थायी। इसी आधार पर हम बनने वाले कुछ कॉम्प्लेक्सेस लेंगे, हम उनका एग्जाम्पल में उनको हम एक्सप्लेन करेंगे कि ये स्थायी होंगे या नहीं होंगे, किसके अनुसार, HSAB के प्रिंसिपल के अनुसार। ठीक है, तो क्या लिखा हमने, HSAB के अनुसार कठोर कठोर तथा मृदु मृदु की अभिक्रिया से बने संकुल स्थायी होते हैं। ठीक है, तो हम कुछ एग्जाम्पल्स लेके चलेंगे, इसको दो पार्ट में देखेंगे, दो तरह के संकुल में स्थायित्व को एक्सप्लेन करेंगे। एक तो वो संकुल जो एक ही तरह के लिगेंडों से बने होते हैं, यानी जिनमें सारे लिगेंड एक ही तरह के होते हैं, और दूसरे हम वो संकुल लेंगे जिनमें एक से ज़्यादा तरह के लिगेंड उपस्थित होते हैं, फिर उनके स्थायित्व की व्याख्या करेंगे कि वो स्थायी होंगे या नहीं होंगे। तो सबसे पहले हम जो लेकर चलेंगे वो लेंगे हम समान लिगेंडों वाले संकुलों का स्थायित्व। ठीक है, सबसे पहले हम उन संकुलों के स्थायित्व को एक्सप्लेन करेंगे जो एक ही तरह के लिगेंड से बने होते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ये क्या होते हैं, ये वे संकुल होते हैं, वे संकुल होते हैं जिनमें धातु आयन से जुड़े सभी लिगेंड, धातु आयन से जुड़े सभी लिगेंड एक ही प्रकार के होते हैं, एक ही प्रकार के होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लें हम, किसका एग्जाम्पल ले लें, जैसे हमने लिया है A G F two minus, A G I two minus, C O F six three minus, C O I six three minus, E T C. संकुल तो हम बहुत सारे ले सकते हैं असंख्य संख्या में, लेकिन कुछ से हमें समझ में आ जाएगा, कॉन्सेप्ट ही तो समझना है, कॉन्सेप्ट ही तो बिल्डअप करना है, बाकी तो एग्जाम्पल कोई सा भी दे दो, कॉन्सेप्ट अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो। ठीक है, यहाँ पर कुछ संकुल दिए गए हैं, इन्हें हम एक्सप्लेन करते हैं कि ये स्थायी होंगे या नहीं होंगे। तो पहले हम इन दोनों संकुलों को ले लेते हैं जो सिल्वर सिल्वर से बने हुए हैं। ठीक है, इनकी बात करें तो अगर हम जानते हैं ए जी प्लस के बारे में, क्या होगा यहाँ पर, ए जी कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था में, प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था में है। ठीक है, तो ए जी प्लस एक क्या होता है, एक मृदु अम्ल होता है। ए जी प्लस क्या है, एक मृदु अम्ल है, और अगर ये मृदु अम्ल है तो HSAB के अनुसार कैसे लिगेंड के साथ रिएक्ट करेगा, मृदु क्षार के साथ क्या बनाएगा, स्थायी संकुल बनाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ए जी प्लस एक मृदु अम्ल है, अतः यह मृदु क्षार के साथ स्थायी संकुल बनाएगा, स्थायी संकुल बनाएगा। तो देख लेते हैं, एक है हमारे पास, एक है हमारे पास ए जी, ए जी में हमने क्या ले लिया है, प्लस ए जी प्लस है एक हमारे पास, और एक है हमारे पास टू एफ माइनस। हम जानते हैं ये कैसा है, मृदु, और ये कैसा होता है, कठोर। एफ माइनस तो कैसा होता है, कठोर। तो इसके रिएक्शन से जो बनेगा A G F two minus, ये कैसा हो जाएगा, अस्थायी। क्या हो जाएगा, अस्थायी, according to HSAB. और एक्चुअल में ये अस्थायी होता है क्योंकि ए जी सॉफ्ट है, फ्लोरीन हार्ड है, फ्लोराइड हार्ड है, इसलिए ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। यानी ये जो बनेगा तो ये कैसा बनेगा, अस्थायी बनेगा। वहीं अगर हम ए जी प्लस की रिएक्शन टू आई माइनस से कराएंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, ए जी आई टू माइनस बनेगा, और ये क्या हो जाएगा, ये स्थायी हो जाएगा। क्यों स्थायी हो जाएगा, क्योंकि ये भी सॉफ्ट है और ये भी कैसा होता है, सॉफ्ट, और soft soft की रिएक्शन से जो बनेगा वो क्या होगा, स्थायी। इसका मतलब ये वाला तो अस्थायी है, ये कैसा है, अस्थायी, और ये कैसा है, ये है स्थायी। ठीक है, ऐसे ही तुम इसकी भी एक्सप्लेनेशन कर सकते हो, सी ओ एफ सिक्स और सी ओ आई सिक्स, ये आई सिक्स है, ठीक है, सी ओ आई सिक्स। पहले इतना उतारो जल्दी से, चाहे तो हम यहाँ एक्सप्लेन कर देते हैं। सी ओ एफ सिक्स की बात करें तो सी ओ कोबाल्ट कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था में, कोबाल्ट यहाँ पर प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में, और कोबाल्ट को हम सीमावर्ती में भी रखते हैं और कोबाल्ट को हम मृदु में, सॉरी कठोर में भी रखते हैं। किसमें रखते हैं, कठोर में, क्योंकि जितने भी संक्रमण तत्व हैं जो हाई ऑक्सीकरण अवस्था होगी, हाई का मतलब है प्लस टू से ज़्यादा वाली ऑक्सीकरण अवस्था में, तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है, तो इसमें अंदर कैसे कठोर, कैसे करेक्टर आ जाते हैं, कठोर के। तो सी ओ थ्री प्लस को हम ज़्यादातर हम किसमें किसमें मानते हैं, कठोर में मानते हैं, कठोर अम्ल है। तो सी ओ थ्री प्लस कैसा होता है भाई, सी ओ थ्री प्लस कठोर अम्ल है, कठोर अम्ल है, और कठोर अम्ल है तो किसके साथ रिएक्ट करना चाहेगा, कठोर क्षार के साथ। तो जब हम इसकी रिएक्शन सिक्स एफ माइनस के साथ कराते हैं तो क्या बनता है, C O F six three minus. ये कैसा होगा, स्थायी, क्योंकि सी ओ थ्री प्लस कठोर है और ये भी कैसा होता है, कठोर, और कठोर कठोर की रिएक्शन से जो कॉम्प्लेक्स बनेंगे वो क्या होंगे, स्थायी होंगे according to HSAB. लेकिन अगर हम सी ओ थ्री प्लस की रिएक्शन सिक्स आई माइनस से करें तो ये तो हमें पता है भाई कठोर है, और ये कैसा होता है, ये होता है मृदु। तो ये जो बनेगा C O I six three minus, ये कैसा हो जाएगा, अस्थायी। ठीक है, तो इस तरह से हम HSAB के आधार पर कौन सा कॉम्प्लेक्स स्थायी बनेगा और कौन सा कॉम्प्लेक्स अस्थायी बनेगा उसकी एक्सप्लेनेशन हम कर सकते हैं। ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से, आगे देखते हैं फिर। लेने को एग्जाम्पल आप हज़ारों एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे C D N H three का होल फोर ले सकते हैं, ठीक है, और भी एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, दिख रहा है, ये भी ले सकते हैं, C D N H three का होल फोर, एक ले सकते हैं, C D N H three का होल फोर ले सकते हैं। इसके अलावा आप ले सकते हैं सी डी सी एन का whole four two plus two plus. तो हम जानते हैं अगर कैडमियम की बात करें तो यहाँ पर कैडमियम प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में कौन सा है? प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में। और कैडमियम प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में कैसा होता है? मृदु होता है। कैसा अम्ल है? मृदु अम्ल है। और जो मृदु अम्ल होते हैं वो किससे जुड़ना चाहेंगे? मृदु क्षार से। तो यहाँ पर अगर हम एन एच थ्री देखें, एन एच थ्री कैसा होता है? कठोर। एन एच थ्री कैसा होता है? कठोर। तो ये तो है सॉफ्ट और एन एच थ्री कैसा है? Hard, कठोर है। तो ये कठोर और मृदु की रिएक्शन से बना है, इसीलिए ये कैसा होता है? अनस्टेबल होता है। कैसा है? अनस्टेबल। जबकि यहाँ पर हम देखें तो सी डी टू प्लस कैसा है? ये है सॉफ्ट। और carbon C N, C N ligand किससे जुड़ा हुआ है? कार्बन से जुड़ा हुआ है। सी डी से कौन से मेटल्स किससे जुड़ा हुआ है? कार्बन के साथ बॉन्ड बनाए हुए हैं। और कार्बन कैसा होता है? मृदु। कार्बन कैसा होता है? सॉफ्ट। तो soft soft के रिएक्शन से बना है, इसीलिए ये क्या होता है? स्टेबल होता है, स्थायी होता है। तो ऐसे आप हजारों लाखों को एग्जाम्पल्स हैं जिनको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अभी हमने देखे उन संकुलों का स्थायित्व जो एक ही तरह के लिगेंड से बने हैं। अब हम देखेंगे ऐसे संकुलों का स्थायित्व जो अलग-अलग तरह के लिगेंडों से बने हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं भिन्न लिगेंडों से बने से बने संकुलों का स्थायित्व, यानी ऐसे कॉम्प्लेक्सेस का स्थायित्व देखेंगे जो अलग-अलग तरह के लिगेंडों से बने हुए हैं, यानी कि जिनमें जो लिगेंड जो बना रहे हैं वो एक तरह के नहीं होंगे, एक से ज़्यादा तरह के होंगे। ठीक है, तो सीधे एग्जाम्पल ले लेते हैं, बार-बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। या फिर आप लिख सकते हैं कि ये वे संकुल होंगे जिनमें केंद्रीय धातु से एक से अधिक प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए होते हैं। या आप खुद लिख सकते हैं कि ये वे संकुल होंगे जिनमें केंद्रीय धातु परमाणु से एक से अधिक प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, लिगेंड जुड़े हुए होते हैं। इतना लिखोगे, उसके आगे लिखोगे यदि, यदि इस प्रकार के संकुलों में, यदि इस प्रकार के संकुलों में एक भी लिगेंड विपरीत प्रकृति का होता है, एक भी लिगेंड यदि विपरीत प्रकृति का होता है तो, तो, तो उसका प्रभाव संकुल के स्थायित्व पर पड़ता है। तो उसका प्रभाव संकुल के स्थायित्व पर पड़ता है। ये लाइन आप खुद से नोट कर लेंगे, मैंने बोल दी है। बाकी मैं यहाँ एग्जाम्पल्स को एक्सप्लेन कर देती हूँ। कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं हम। कौन कौन से ले लिए हमने? ले लिया सी ओ एन एस थ्री का whole five I two plus, एक लेंगे हम सी ओ सी एन का whole five I two plus, एक है हमारे पास C O C O N S three का whole five F two plus, और एक लेंगे हम सी ओ सी एन का whole five S C N S C N minus two plus और सी ओ सी एन का whole five N C S minus का होल टू प्लस। ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको हम एक्सप्लेनेशन करेंगे HSAB के अनुसार। तो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं, पहले वाले संकुल की बात करते हैं। जब cobalt C O N S three का होल फाइव आई की बात करते हैं, इसकी बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम देखें तो जस्ट अभी अभी हमने देखा है कोबाल्ट कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था में है, यहाँ पर प्लस थ्री में रहेगा, और जब भी कोबाल्ट प्लस थ्री में रहेगा तो ये किसकी तरह व्यवहार करता है, ये कठोर अम्ल की तरह व्यवहार करता है। किसकी तरह? कठोर अम्ल की तरह। एन एच थ्री है, एन एच थ्री में डोनर एटम कौन है? नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन प्रबल विद्युत ऋणात्मक होने की वजह से ये भी कैसा होता है? कठोर, कठोर क्षार। और यहाँ पर कौन है? आयोडीन है, और आयोडीन क्या होता है भाई? आयोडीन जो होता है वो हमारा मृदु क्षार होता है। कैसा होता है? मृदु क्षार होता है। तो ये कठोर, कठोर और मृदु की क्षार, मृदु के कॉम्बिनेशन से बना हुआ संकुल है। दो कठोर हैं, एक मृदु है, और कठोर जो है कठोर के साथ रिएक्ट करना चाहेगा, मृदु के साथ तो नहीं। तो ये वाला संकुल कैसा हो जाएगा भाई? अस्थायी हो जाएगा। ठीक है, दूसरे संकुल की बात करें, सी ओ सी एन का whole five I two plus, इसकी बात करें, सी ओ कैसा होता है? कठोर है। कैसा है? कठोर है। अब किससे जुड़ा हुआ है ये? सी एन से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? सी एन से जुड़ा हुआ है। और सी एन कैसा होता है? सी एन कैसा लिगेंड होता है? सी एन कैसा लिगेंड है? सी एन में कार्बन से जुड़ा हुआ। कार्बन अभी जस्ट मैंने बताया था पिछले एग्जाम्पल में, कार्बन कैसा होता है? मृदु होता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये क्या होगा? मृदु क्षार। ये भी क्या है? मृदु क्षार। अब अगर हम इसकी बात करें तो ये सीओ कैसा था? कठोर था, लेकिन ये कैसे लिगेंडों से जुड़ा हुआ है? मृदु लिगेंडों से जुड़ा हुआ है। तो ये सीओ की प्रॉपर्टीज को क्या कर देंगे? अपने अकॉर्डिंग ट्रांसफॉर्म कर देंगे। क्या कर देंगे? अपने अकॉर्डिंग ट्रांसफॉर्म कर देंगे। और ट्रांसफॉर्म करेंगे तो जो कठोरता अब वो किस में चेंज हो जाएगा? मृदु में चेंज हो जाएगा, है ना। तो इसका मतलब ये भी मृदु क्षार है, ये भी मृदु क्षार है, और इसको किस में चेंज कर देंगे? मृदु में चेंज कर देंगे। तो ये ओवरऑल कैसा हो जाएगा? ये ओवरऑल कैसा हो जाएगा? स्थायी हो जाएगा, स्थायी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कोबाल्ट से कौन जुड़ा हुआ है? इसको ऐसे समझिए, कोबाल्ट से कौन जुड़ा हुआ है? सी एन जुड़े हुए हैं। और सी एन कैसे होते हैं? मृदु क्षार होते हैं, ठीक है। भले ही कोबाल्ट कठोर था, लेकिन जैसे ये मृदु से जुड़ा तो इसकी प्रॉपर्टी कैसी हो गई? सॉफ्ट हो गई। इसके अंदर सॉफ्ट करेक्टर बढ़ गए। क्या बढ़ गए? सॉफ्ट करेक्टर बढ़ गए। और इसके अंदर सॉफ्ट करेक्टर बढ़ गए तो ये कैसा केंद्र हो गया? सॉफ्ट केंद्र हो गया, सिम्बायोसिस, ठीक है। क्या, क्या यूज करेंगे हम यहाँ पर? सिम्बायोसिस होगा यहाँ पर। और सॉफ्ट केंद्र किससे जुड़ने की कोशिश करेगा? सॉफ्ट क्षार से जुड़ने की कोशिश करेगा। और आई माइनस क्या होता है? सॉफ्ट क्षार होता है। तो हम कह सकते हैं कि ये वाला पार्ट क्या होगा? ये वाला पार्ट होगा सॉफ्ट, और ये वाला पार्ट भी क्या है? सॉफ्ट। तो सॉफ्ट सॉफ्ट के रिएक्शन से बना है, इसीलिए ये क्या हो जाएगा? स्थायी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्थायी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर हम इसको एक्सप्लेन करें, सी ओ एन एस थ्री का whole five F two plus, ठीक है। हम जानते हैं ये कैसा है? कठोर है। ये भी कैसा है? कठोर है, ठीक है। जब ये कठोर कठोर से जुड़ेंगे तो ये ओवरऑल कोबाल्ट के अंदर क्या बढ़ेगा? ओवरऑल कोबाल्ट कैसा रहेगा? कठोर रहेगा, क्योंकि ये एन एच थ्री से जुड़ा हुआ है। तो ये इसको ओवरऑल क्या कर देंगे? कठोर कर देंगे। तो ये ओवरऑल कैसा रहेगा? कठोर। और फ्लोरीन भी कैसा होता है? कठोर क्षार होता है। तो ये कठोर केंद्र की तरह, अगर ये कठोर केंद्र की तरह व्यवहार करेगा तो किससे जुड़ना चाहेगा? कठोर क्षार से जुड़ना चाहेगा। इसका मतलब ये भी क्या हो जाएगा? स्थायी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये कोबाल्ट कार्बन से जुड़ा हुआ है तो ये वाला केंद्र कैसा होगा? ये वाला केंद्र कैसा होगा? सॉफ्ट हो जाएगा, क्योंकि कोबाल्ट भले ही कठोर था, लेकिन सी एन से जुड़ते ही पांच सी एन जैसे इससे जुड़ेंगे तो कोबाल्ट की कठोरता को कम कर देंगे और इसके अंदर क्या बढ़ा देंगे? मृदु लक्षण बढ़ा देंगे। तो ये ओवरऑल ये केंद्र की तरह व्यवहार करेगा। और कैसा केंद्र? सॉफ्ट केंद्र, जो अभी हमने Symbiosis में पढ़ा था, सॉफ्ट केंद्र होगा। और एस सी एन माइनस में एक सल्फर डोनर एटम होता है और एक नाइट्रोजन। क्योंकि मैंने इसको एस सी एन लिखा है, इसका मतलब ये मेटल किससे जुड़ा होगा? सल्फर से जुड़ा होगा, ठीक है। और अगर सल्फर देखा जाए, नाइट्रोजन तो कैसा होता है? Hard होता है, लेकिन सल्फर कैसा होता है? सॉफ्ट। और इधर मेटल से कौन जुड़ा हुआ है? सल्फर जुड़ा हुआ है, और सल्फर कैसा होता है? सॉफ्ट होता है। तो सॉफ्ट सॉफ्ट की रिएक्शन से बना हुआ है ये, इसीलिए ये भी कैसा होगा? स्थायी होगा, ठीक है। अगर इसकी बात करें, सी ओ सी एन का whole five N C S minus, इसकी बात करें, सॉरी इसकी बात करें तो हमको पता है ये वाला केंद्र कैसा होगा, अभी हमने जस्ट एक्सप्लेन किया। कोबाल्ट कठोर होता है लेकिन सी एन में सी से जुड़ा हुआ है, कोबाल्ट किससे जुड़ा हुआ है? कार्बन से। कार्बन कैसा होता है? मृदु। तो इसके अंदर कैसे करेक्टर बढ़ जाएंगे? सॉफ्ट करेक्टर बढ़ जाएंगे। सॉफ्ट करेक्टर बढ़ेंगे तो ये किसकी तरह व्यवहार करेगा? सॉफ्ट, यानी मृदु की तरह व्यवहार करेगा, ठीक है। अब क्या है? एन सी एस, यहाँ पर लिखा था हमने S C N, S C N लिखा था, इसका मतलब मेटल, कोबाल्ट जो मेटल है वो किससे जुड़ा हुआ है? सल्फर। लेकिन अब मैंने लिखा है इसको एन सी एस माइनस, इसका मतलब कोबाल्ट किससे जुड़ा हुआ है? नाइट्रोजन से, है ना। अब कोबाल्ट से कौन जुड़ेगा? नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन कैसा होता है? Hard. सल्फर तो सॉफ्ट होता है लेकिन नाइट्रोजन कैसा होता है? Hard होता है। कैसा होता है? Hard. और जबकि ये ओवरऑल कैसा हो चुका है? सॉफ्ट हो चुका है। कोबाल्ट जब सी एन से जुड़ा तो ओवरऑल कैसा हो चुका है? सॉफ्ट। और यहाँ पर अगर नाइट्रोजन से जुड़ेगा तो नाइट्रोजन कैसा होगा? Hard. और Hard soft की रिएक्शन से बनेगा ये, इसलिए ये क्या हो जाएगा? अस्थायी। क्या हो जाएगा? अस्थायी। तो इस तरह से हम संकुलों की व्याख्या कर सकते हैं HSAB के अनुसार। कोई भी संकुल हो आप इसी तरह से उसको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो ये जो एग्जाम्पल्स थे, ये वाला, ये दो एग्जाम्पल्स थे, ये आप Symbiosis में, ये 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 वाले एग्जाम्पल Symbiosis में भी यूज़ कर सकते हैं। जब आप Symbiosis को एक्सप्लेन करें तो इस एग्जाम्पल को आप वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये Symbiosis कर रहे हैं यहाँ पर। जल्दी से कीजिए, दूसरा अनुप्रयोग देखते हैं फिर हम। बहुत सारे अनुप्रयोग हैं HSAB के, कुछ आज के, एक दो आज के लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, बाकी के अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे हम। तो इस तरह से हम संकुलों के स्थायित्व की व्याख्या कर सकते हैं। अगला जो एक्सप्लेनेशन है वो है, दूसरा जो एक्सप्लेनेशन है मतलब जो अनुप्रयोग है वो क्या है, वो है द्वि अपघटन अभिक्रियाओं की व्याख्या, यानी डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो द्वि अपघटन अभिक्रियाओं की व्याख्या, जो डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती हैं, पढ़ी होंगी ना आपने टेंथ ट्वेल्थ में, डिकम्पोजिशन अपघटन अभिक्रियाएं, जिसमें जो हम दो रिएक्टेंट लेंगे दोनों ही अपघटित हो जाते हैं और दोनों ही नए तरीके से जुड़कर नया प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ऐसी रिएक्शंस को क्या बोलते हैं, डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, द्वि अपघटन अभिक्रियाएं। तो इनकी व्याख्या HSAB के अनुसार की जा सकती है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इन अभिक्रियाओं की व्याख्या HSAB के अनुसार, HSAB के अनुसार आसानी से की जा सकती है, आसानी से की जा सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल हम ये रिएक्शन ले लें, L I, L I I और साथ में सी एस एफ, ये रिएक्शन लें, इन दोनों का रिएक्शन कराएं तो क्या होगा, जब हम इसे हीट करेंगे तो यहाँ पर डिकम्पोजिशन होगा, दोनों ही टूट जाएंगे, लिथियम आयोडाइड ये भी टूट जाएगा और सीजियम फ्लोराइड ये भी टूट जाएगा, ये दोनों अलग-अलग हो जाएंगे और फिर नए लिगेंडों के साथ जुड़कर रिएक्ट करेंगे, यानी अदला बदली कर लेंगे। लिथियम और आयोडीन अलग हो जाएंगे तो लिथियम और ऐसे सीजियम और फ्लोराइड अलग हो जाएंगे, तो लिथियम जुड़ जाएगा फ्लोराइड के साथ, सीजियम जुड़ जाएगा आयोडाइड के साथ, तो ये रिएक्शन हो जाएगी, सी एस आई बन जाएगा और एल I F बन जाएगा। तो <coughs> पहले यहाँ पर डिकम्पोजिशन होगा, अपघटन होगा, उसके बाद इनमें रिएक्शन होगा। तो ये रिएक्शन क्यों हो रहा है, यहाँ पर डबल डिकम्पोजिशन हो रहा है, तो इसकी व्याख्या हम HSAB के अनुसार कर सकते हैं। कैसे, लिथियम एल आई प्लस यहाँ पर किसके फॉर्म में होगा, एल आई प्लस की फॉर्म में होगा, और ये क्या होगा, आई माइनस। और मैंने अगर आपको जो कठोर जो सीरीज बनवाई थी उसमें लिखाया था एल आई प्लस कैसा अम्ल है, एल आई प्लस एक कठोर अम्ल है। आई माइनस को हम काफ़ी टाइम से देख रहे हैं, कैसा क्षार है, ये है मृदु क्षार, मृदु क्षार, ठीक है। और ये कठोर और मृदु की रिएक्शन से बना हुआ है भाई, और कठोर और मृदु की रिएक्शन से बनेंगे तो क्या होगा, ये अनस्टेबल हो जाएगा, यानी अस्थायी होता है, और अस्थायी होगा तो टूट जाएगा आसानी से, हीट करेंगे टूट जाएगा, ठीक है। इसकी बात करें सी एस पॉजिटिव है, और सी एस पॉजिटिव क्या होता है, जैसे जैसे हम वर्ग में नीचे आते हैं नीचे आते हैं तो सी एस का पॉजिटिव का साइज़ क्या हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है, और सी एस पॉजिटिव का साइज़ बहुत बड़ा होगा तो ये कैसा अम्ल होगा, अम्ल तो होगा लेकिन कैसा होगा, मृदु अम्ल। कैसा अम्ल होगा, मृदु अम्ल। बिल्कुल वैसा ही है एल आई लिथियम सोडियम, ठीक है। जैसे ऊपर से नीचे आते हैं साइज़ क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। सबसे बड़ा साइज़ कौन होगा, सीजियम, फ्रांसियम को तो हम यूजुअली लेते ही नहीं है क्योंकि रेडियो एक्टिव होता है तो किसी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट तो करता नहीं है, तो इसको तो हम लेंगे नहीं। बात करेंगे सीजियम तक की, तो जैसे फ्लोरीन वाले वर्ग में F minus C L minus B R minus I minus, तो एफ माइनस कठोर होता है, लेकिन जैसे जैसे आई माइनस तक बढ़ते हैं आई माइनस क्या हो जाता है, मृदु। वैसे यहाँ भी होता है, एल आई प्लस कठोर होता है क्योंकि इसका साइज सबसे छोटा है, ठीक है। और जैसे जैसे नीचे तक आएंगे सीजियम का साइज सबसे बड़ा होगा, और साइज बड़ा होगा तो ये कैसे किस में आ जाएगा, मृदु की कैटेगरी में आ जाएगा। किस में आ जाएगा, मृदु। तो ये होता है मृदु अम्ल, और ये कैसा होता है, कठोर अम्ल। कैसा होता है, कठोर अम्ल, ठीक है। तो हम यहाँ पर कर सकते हैं ये मृदु अम्ल है और ये कैसा है, कठोर क्षार है। मृदु अम्ल और कठोर क्षार, तो ये मृदु और कठोर की रिएक्शन से बना है, इसका मतलब ये भी क्या होगा, ये भी क्या होगा, ये भी हो जाएगा अस्थायी, और अस्थायी होगा तो हीट करने पर आसानी से टूट जाएगा, और टूट जाएगा तो क्या बनेगा, सी एस आई बनेगा, एल I F बनेगा, क्योंकि ये भी सॉफ्ट था और ये सॉफ्ट था और आई माइनस क्या है, सॉफ्ट, सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ रिएक्ट करना चाहता है HSAB के अनुसार, तो ये क्या हो जाएगा, स्टेबल, स्थायी हो जाएगा। यहाँ पर देखें एल आई प्लस कैसा था, हार्ड, और एफ माइनस भी कैसा था, हार्ड, और हार्ड हार्ड की रिएक्शन से बनेगा ये प्रोडक्ट, तो ये भी क्या हो जाएगा, स्टेबल। तो ये प्रोडक्ट बनता है क्योंकि यहाँ पर सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ और हार्ड हार्ड के साथ जुड़ना चाह रहा है, इसलिए ये रिएक्शन होती है, डबल डिकम्पोजिशन हो रही है। तो इस तरह से हम डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शंस की व्याख्या कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही आप और एग्जाम्पल ले लें, जैसे एच जी एफ टू ले लें और बी ई आई टू ले लें। भाई बताने की ज़रूरत नहीं है, H G two plus soft होता है, एच जी टू प्लस कैसा होता है, सॉफ्ट, एच जी प्लस और एच जी टू प्लस दोनों ही क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। कैसे होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, मृदु होते हैं। ये सॉफ्ट होता है और ये कैसा है, हार्ड है, और सॉफ्ट हार्ड से बना है तो अनस्टेबल। बेरिलियम की बात करें तो बेरिलियम अपने वर्ग का पहला तत्व है, प्लस टू में च-, अब, अ, अ, इस पर आवेश कितना होता है, प्लस टू का, और प्लस टू का आवेश है, पहला तत्व है, सबसे छोटे साइज का होगा, इसका मतलब एल आई प्लस की तरह ये भी क्या होगा, हार्ड होगा।
हार्ड एसिड होगा, कठोर होगा, ठीक है। और आई कैसा होता है, सॉफ्ट। तो ये जो बने हुए हैं हार्ड सॉफ्ट, हार्ड सॉफ्ट की रिएक्शन से बने हुए हैं, इसका मतलब ये अस्थाई है, क्योंकि हार्ड और सॉफ्ट की रिएक्शन से जो भी बनते हैं वो क्या होते हैं, अस्थाई होते हैं। तो ये क्या करेंगे, टूट जाएंगे, टूटेंगे और वापस से जुड़ेंगे, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा H G I two plus B E F two, क्योंकि अब यहाँ पर ये तो सॉफ्ट था ही और ये भी क्या होता है, सॉफ्ट, तो सॉफ्ट सॉफ्ट की रिएक्शन हो जाएगी, और ये हार्ड तो था ही, और ये भी क्या होता है, हार्ड, तो यहाँ पर हार्ड हार्ड की रिएक्शन हो जाएगी। तो इस तरह से हम जो डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शंस होती हैं उनकी व्याख्या HSAB के अनुसार कर सकते हैं, क्योंकि हार्ड हार्ड के साथ रिएक्ट करना चाहता है, सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ रिएक्ट करना चाहता है। जो हार्ड हार्ड से बनेंगे वो स्थायी होंगे, जो सॉफ्ट सॉफ्ट की रिएक्शन से बनेंगे वो भी स्थायी होंगे, लेकिन जो हार्ड सॉफ्ट सॉफ्ट हार्ड की रिएक्शन से बनेंगे वो कैसे होते हैं, अस्थायी होते हैं। तो नोट कीजिए, बाकी के अनुप्रयोग हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।